Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, एमसीसी की counseling में राउंड वन की जॉइंट seat को लेकर बहुत बड़ा चेंज हुआ है और ये सभी कैंडिडेट को जानना जरूरी है जो इस counseling में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। पहले रूल ये था कि अगर कोई कैंडिडेट राउंड वन की seat ज्वाइन कर लेता है और second राउंड के लिए अपग्रेड का ऑप्शन देता है और उसकी second राउंड में seat अपग्रेड नहीं होती है तो उस कंडीशन में second राउंड का रिजल्ट डिक्लेयर होने के दो दिन बाद तक उस seat को छोड़ सकते थे। अगर second राउंड का रिजल्ट डिक्लेयर होने के दो दिन बाद भी seat को नहीं छोड़ने पर उसके लिए second राउंड के रूल लागू हो जाते थे। लेकिन अभी ये नियम बदल चुका है। राउंड टू के registration सेवनटीन फरवरी 22 से स्टार्ट हो रहे हैं और first round की जो ज्वाइनिंग की लास्ट डेट है वो नाइन्थ फरवरी 22 है। तो जिन कैंडिडेट को first round की ज्वाइंट seat से रिजाइन देना है वो फिफ्टीन फरवरी शाम चार बजे तक रिजाइन कर सकते हैं। उसके बाद इस ज्वाइंट seat पर second राउंड के रूल लागू हो जाएंगे। तो इसमें आपको ध्यान रखने वाली बात यह है, मैं आपको यहां पर बता देता हूं कि आपने अभी जो ये first round की seat ज्वाइन कर रहे हैं वो बड़े ही ध्यान से करना है। पहले तो आपने बिल्कुल कंफर्म हो जाना है कि अगर ये first round की seat ज्वाइन कर रहे हैं तो second राउंड में अपग्रेड नहीं हुई तो इसी seat पर हमें mbbs करना पड़ेगा। तो ये आप बिल्कुल कंफर्म हो जाएं तो तभी इस seat को ज्वाइन करें, first round की seat को, क्योंकि first round फ्री एग्जिट है, इसको आप छोड़ भी सकते हैं, नहीं तो आपको बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा इसमें। तो जब आप first round की seat ज्वाइन कर रहे हैं तो ये बिल्कुल कंफर्म होके ज्वाइन करें कि second राउंड में अपग्रेड नहीं होती है तो हम इसी seat पर mbbs कर लेंगे, क्योंकि अभी आप नाइन्थ फरवरी तक के इसमें ज्वाइन करेंगे और फिर आपका मन बदल गया, इस seat को हमने नहीं लेना है तो फिफ्टींथ फरवरी तक इस पर रिजाइन देना है, तो इसमें आपको काफी प्रॉब्लम होगी। तो जब आप first round की seat ज्वाइन कर रहे हैं तो ये ध्यान रखें कि अगर आपकी seat अपग्रेड नहीं होगी तो इसी पर इसी को रख सकते हैं हम, ऐसा अगर है तो इसको ज्वाइन करें, अदरवाइज आप इसको छोड़ दें, क्योंकि first round free exit round है। तो रूल्स मैंने आपको बता दिए हैं, ये बातें आपने ध्यान में रख के counseling करवानी है। second राउंड के लिए first round की seat को इस प्रकार से ज्वाइन करना है। तो ये जानकारी थी, बाकी अपडेट्स के साथ फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।